हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? बहुत दिन बाद एक ब्लॉग लेके आई हूँ। I hope आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगेगा एंड एंड तक देखोगे आप लोग। आज हम लोग दिन भर क्या करने वाले आज हम लोग जाएंगे एक जगह पे पिकनिक करेंगे। बहुत यूनिक वीडियो आने वाला है। आज का वीडियो बहुत अच्छा लगने वाला है आप लोगों को। तो मैं रेडी हो चुकी हूँ नहा धो के, और मेरे पौधे में छोटा सा एक गुलाब आया है जो मुझे देखना बहुत पसंद है, जिसको देख के मेरा माइंड फ्रेश हो जाता है। तो मैं जा रही हूँ फ्रेंड के उधर। फ्रेंड ने ज़मीन लिया एक जगह पे, तो उसके ज़मीन पे अभी तक उसने घर बनाया नहीं, बनाना बाकी है। तो बोले कि आज हम लोग उधर पिकनिक करते हैं। तो हम लोग आ गए हैं, अभी तक सब लोग आए नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत भूख लग गए। तो क्या कर रहे हैं, अभी भेल बना रहे, जो झालमुड़ी बोलते हैं हम बंगाली लोगों के लोगों में, वही बना रहे हैं। उसके बाद हम लोग बनाएंगे चूल्हा। चूल्हा बनाने के बाद लकड़ी कुछ ला के रखा है फ्रेंड ने, तो लकड़ी में आज चिकन बनाना बनाऊंगी सब मिलके, और उसके बाद राइस बनेगा, दाल बनेगा, बेगुनी बनेगा, बहुत कुछ बनेगा आज। कैसे बनाते हो वो देखो, चूल्हा जलता है कि नहीं वो भी मुझे नहीं मालूम। वीडियो को एंड तक देखो तब पता चलेगा। देखो घर में तो सब लोग बनाते हैं और खाते हैं और गैस में बनाते हैं। अभी आज चूल्हे में बनाएंगे, देखते हैं कैसा टेस्टी बनता है, और असली मज़ा तो सबके साथ आता है। तो हस्बैंड जी ये सब में बहुत एक्सपर्ट है, तो वो बना रहे चूल्हा। और इधर के मिट्टी थोड़ा कड़क है एकदम, हो नहीं रहा था अच्छे से, लेकिन चूल्हा उन्होंने फाइनली बना दिया जैसे तैसे, क्योंकि जल्दी जल्दी में थे हम लोग, ऑलरेडी लेट गए थे बारह बजे के बाद। तब लंच का तो टाइम भी हो गया था, बच्चे लोगों को भूख भी लग गया था, तो फटाफट बनाने भी है। तो फ्रेंड का इधर एरिया बहुत बड़ा है, उसने अभी तक घर ऐसा कुछ बनाया नहीं, थोड़ा सा करके रखा है, धीरे धीरे बनाएगी। और बहुत सारे उसने सब्जी वगैरह उगाया है इधर। बैंगन का खेत देख लिया है आप लोगों ने, इधर लौकी, फिर पम्पकिन, फिर टमाटर। देखो छोटा सा लौकी हुआ है अभी, टमाटर, फिर उसने बहुत सारे दिया भी हम है हम लोगों को, हम लोग खाते रहते हैं। फिर केले का पेड़, छोटा छोटा बहुत सारे पेड़ पौधे उसने लगाए हैं, अभी बढ़ना बाकी है। वो इधर काट रही है सब्जी, बैंगन का फ्राई होगा। और इधर हस्बैंड जला रहे चूल्हा, क्योंकि जल्दी जल्दी बिठाना है। उधर एक दूसरा चूल्हा भी फ्रेंड ने बनाई है, बहुत सुंदर छोटा सा एक चूल्हा। तो उसके इधर एक चीज़ अच्छा है, पानी का दिक्कत नहीं है, तो इसीलिए इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ हम लोगों को। जाते हम लोग फटाफट बना दे। और चूल्हे में बहुत जल्दी बन गया था।
इधर इधर हस्बैंड कौशा रहे मांसो। अभी बोलो आपको धूप में चिकन कौशाने में कैसा लग रहा है?
ओह, बढ़िया बढ़िया।
और उधर उधर बन रहा है दाल।
आज मस्त बन रहा है मस्त।
आज टेस्टी बनेगा ना?
आज एकदम मस्त बनेगा, टेस्टी।
सबका सबका हाथ जो मिला हुआ है इसमें।
हम्म।
हमारा पतिदेव ने चूल्हा जलाया।
हम्म अभी कसा रहा है।
तो उधर लौकी वाला दाल हो रहा है छोटा सा चूल्हा में जो मेरे फ्रेंड ने बनाई और इधर chicken kosha बन रहा है। फिर राइस पहले ही हो गया था। उसके बाद सारे बच्चे लोग खाने पे बैठ गए। बहुत भूख भी लग लग गया था सब लोगों को और चिकन बहुत टेस्टी बना था क्योंकि सब लोग मिल के बनाए थे। थोड़ा लेट हो गया था हम लोगों को खाने में, लेकिन चलेगा, एक आध दिन तो चलता है। ये मज़ा अलग ही है। उसने उसका घर का पुराना एक बेड इधर रख दिया है ताकि बैठने के लिए इजी रहे, नहीं तो सब लोग किधर बैठते। बाहर तो बहुत तेज़ धूप है ना, इसके वजह से। वीडियो बहुत छोटा सा था। Thank you पूरा देखने के लिए। Bye bye.